Yes students, now see the question number one. You are given some objects. बेटे क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक बारी आप अपनी बुक को ओपन कर लीजिए, page number 108, and take pencil with you. Okay, we are going to do these questions. You are given some objects and circle all the objects which are sold by measuring capacity. यहाँ पे आपको कुछ ऑब्जेक्ट दिए गए हैं and circle all the object. आपने उन ऑब्जेक्ट्स पे सर्कल करना है which are sold by measuring capacity, यानी कि जिसको हम, अ, कैपेसिटी में मेजर कर सकते हैं, लीटर या मिलीलीटर में मेजर कर सकते हैं। ठीक है, तो आपने उसको सर्कल करना है। तो अगर हम फर्स्ट में देखें, यहाँ पे जो फर्स्ट ऑब्जेक्ट है दिस इज पेट्रोल। यहाँ पे इसके ऊपर लिखा है पेट्रोल। पेट्रोल क्या होता है बेटे? लिक्विड होता है। पेट्रोल किसे कहते हैं? जिससे, अ, व्हीकल चलती है, बाइक, बस, कार, है ना। हमारे जो जितने भी व्हीकल्स हैं, ट्रक वगैरह जो भी है, वो सब पेट्रोल से चलता है। ठीक है, बाइसाइकिल को छोड़ के बाकी जो, अ, स्कूटर, बाइक्स, जितने भी हमारे पास व्हीकल्स होते हैं वो सब पेट्रोल से चलते हैं। तो पेट्रोल क्या होता है बेटे? लिक्विड होता है। ठीक है, तो इसको हमने क्या करना है, अब सर्कल करना है। यही आपको बोला गया है कि जो भी लिक्विड है उसको आप सर्कल कीजिए, जिसको हम लीटर या मिलीलीटर में मेजर करेंगे। और जिस तरह से ये दिख रहा है तो इसकी क्वांटिटी ज्यादा है तो ये लीटर में ही मेजर होगा। अब ये देखिए बेटे, सेकंड नंबर पे ये क्या दे रखा है, क्लोथ। अभी हमने चैप्टर 8 किया था जो पीछे, तो उसमें हमने लेंथ, लेंथ वाइज पढ़ा था कि मीटर या सेंटीमीटर में हम मेजर करेंगे, है ना। कोई भी क्लोथ है या कोई रिबन है तो उसको हम किसमें मेजर करते हैं, मीटर या सेंटीमीटर में। तो ये तो लिक्विड है ही नहीं, तो उसको छोड़ दीजिए। अब राइस, इसको हम किलोग्राम में मेजर करेंगे, ये unit 9 से रिलेटेड है, इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे रिबन है, ये भी आपका unit 8 से रिलेट करता है। लेंथ वाइज इसको हम मेजर करेंगे, यानी कि मीटर या सेंटीमीटर में, ठीक है, इसको भी छोड़ दीजिए। अ, ऑयल, ऑयल आपका लिक्विड है, ठीक है, तो ऑयल को हम क्या करेंगे, circle like this. Now see the question number 2, compare the following using greater और स्मॉलर साइन। ठीक है, तो आपने कंपेयर करना है और कंपेयर करके आपने ये बताना है कि इसमें से कौन सी क्वांटिटी जो है वो ज्यादा है, तो उसकी तरफ आपने ग्रेटर का साइन लगाना है, यानी कि मुंह खुले का साइन लगाना है। See capacity of a water tank, जो कैपेसिटी है वाटर टैंक, वाटर टैंक क्या होता है बेटे, पानी की जो टैंकी होती है, आप सबके घर में होगी, टॉप पे लगी होगी, है ना, तो उसके अंदर तो बहुत सारा पानी आता है और पूरा दिन हम उसको यूज भी करते हैं। दैट मीन्स कि वो क्या है, लीटर में है, है ना, उसकी क्वांटिटी ज्यादा है तो वो लीटर में है, तो ये ज्यादा है। अगला देख लेते हैं, कैपेसिटी ऑफ ए बकेट। अब बकेट जो है वो तो बाल्टी होगी, है ना, तो उस बकेट में कितना आ सकता है, ऑब्वियसली टैंक जितना तो नहीं आएगा, है ना? तो इसलिए बकेट में तो कम आएगा, वाटर टैंक में ज़्यादा आएगा। तो हम इसको क्या करेंगे? ग्रेटर का सिंबल लगा के इसको इस तरह से शो करेंगे। मुँह खुले का साइन आपने वाटर टैंक की तरफ़ दिखाना है। Now see the B part, capacity of a glass. और यहाँ पे क्या लिखा है? कैपेसिटी ऑफ़ ए जग। अब जग में से हम कितने ग्लास पानी ले सकते हैं? ऑब्वियसली थ्री या फोर तो ले ही सकते हैं, ठीक है? तो ये तो ग्लास है, ग्लास में तो सिर्फ़ इतना ही आएगा कि जितना कि आ सकता है ग्लास में, लेकिन जग में तो बहुत सारा आ सकता है, टू या थ्री ग्लास कवर हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो कैपेसिटी है वो जग की ज़्यादा है, तो इसको हम ग्रेटर का साइन लगा के शो करेंगे। Now see capacity of ink in your pen. जो आपका पेन है, यानी आप पेन यूज़ नहीं करते, लेकिन चलिए एग्जांपल ले लीजिए आप कि जो पेन है उस पेन में जो इंक है उसकी कैपेसिटी और capacity of ink in an ink pot. Ink pot क्या होता है बेटे? जिसमें इंक होती है, इतना सा होता है वो इंक पोट और उसके अंदर इंक होती है और हम बहुत सारे पेन में इंक फिल कर सकते हैं। तो एक पेन में तो सिर्फ़ उतनी इंक होगी जितनी उसमें डली हुई है, लेकिन इंक पोट से तो हम बहुत सारे पेन की इंक फिल कर सकते हैं, है ना? बहुत सारे इंक फिल कर सकते हैं, यानी कि बहुत सारे पेन उसमें फिल हो जाएँगे इंक पोट से। तो इसकी कैपेसिटी क्या होगी? ज़्यादा होगी इंक पोट की, ठीक है? जो डी पार्ट है बेटे, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, खुद से ट्राई कीजिए, आपको बेटर समझ में आएगा। Now see the question number third.